जय माता दी, हर हर महादेव। आज इस वीडियो में जानकारी प्राप्त करेंगे 2023 गुरु पूर्णिमा की। इसे आषाढ़ पूर्णिमा भी कहा जाता है। आषाढ़ माह की शुक्ल पक्ष की जो पूर्णिमा होती है वह विशेष मानी जाती है गुरु देव का पूजन करने के लिए। जैसा शास्त्रों में कहा गया है, गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वर, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। इस दिन शास्त्रों में वर्णित है कि वेद व्यास जी का जो है पूजन होता है। खास तौर पर जो हमारे गुरु होते हैं ना, उनको हम उपहार स्वरूप कुछ देते हैं, उनका आशीर्वाद लेते हैं, उनका पूजन करने का विधान इस दिन कहा गया है। तो आषाढ़ पूर्णिमा का व्रत आप किस दिन करें और किस दिन पूर्णिमा के निमित्त दान पुण्य करें और किस दिन जो है गुरु पूर्णिमा का आप विशेष रूप से पूजन करें, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको प्राप्त हो जाएगी। तो जय देर न करते हुए शुरू करते हैं। हम सभी जानते हैं शास्त्रों में कहा गया है गुरु का स्थान देवी देवताओं के भी बराबर है। तो ऐसे में गुरु का पूजन सर्वश्रेष्ठ होता है, जिससे कि हमारे ज्ञान में वृद्धि हो और उनके आशीर्वाद से जीवन सुखमय चले। तो ऐसे में आप सभी को आवश्यक रूप से इस दिन अपने गुरु का, जो आपके बनाए हुए गुरु हैं या सामान्य रूप से आप किसी दैवी गुरु को मानते हैं, तो उन्हें भी आप उनसे मिलने जाएं, उनको प्रणाम करें, उपहार स्वरूप कुछ दें, उनका पूजन करने का विधान इस दिन कहा गया है। तो अपनी इच्छा अनुसार आप जैसा आपके यहाँ चलन है, जैसा परिवार में चलन है, जैसी आपकी क्षमता सामर्थ्य है, उस अनुसार अपने गुरु का इस दिन पूजन करें। साथ ही पूर्णिमा तिथि तो सबसे विशेष तिथि मानी जाती है, जो है महादेव श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए इस दिन पूर्णिमा का व्रत किया जाता है। चंद्रमा का पूजन इस दिन किया जाता है। चंद्रमा मन के कारक हैं, तो ऐसे में यह दिन अपने आप में सर्वश्रेष्ठ महीने की एक तिथि कही जाती है। तो इस दिन आप सभी भी व्रत करें, पूजन करें और विशेष रूप से श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी का पूजन करें। पीपल वृक्ष की पूजा का शास्त्रों में विधान कहा गया है। महादेव की पूजा करने से इस दिन सर्व सुखों की प्राप्ति होती है। रात्रि के समय जब चंद्रोदय हो तब जो है आप सभी को दूध और जल एक पात्र में डालकर थोड़ी सी उसमें दूर्वा डालकर ओम चंद्रदेवाय नमो नमः कहते हुए चंद्र देवता को अर्घ जरूर से देना है। हालांकि आप व्रत नहीं भी कर पाते हैं तो भी इन सरल कार्यों को करने का प्रयास करें। अब जानते हैं 2023 में गुरु पूर्णिमा कब होने जा रही है। ज्योतिष में यह पूर्ण रूप से वर्णित है कि आषाढ़ माह की पूर्णिमा तिथि 2 जुलाई से शुरू हो जाएगी और 2023 को शाम को आठ बजकर इक्कीस मिनट से शुरू होते हुए 3 जुलाई 2023 को शाम के समय पाँच बजकर आठ मिनट तक यह रहेगी। ऐसे में उदया तिथि के आधार पर गुरु पूजन का यह महापर्व 3 जुलाई 2023 को मनाया जाएगा। इस दिन अपने गुरु के पूजन का विशेष महत्व कहा गया है। 3 जुलाई को ही जो है आप पूर्णिमा का व्रत करेंगे। जो पूर्णिमा व्रत के नियम होते हैं ना, जिन आधार पर हम अपने व्रत को रखते हैं और साथ ही उदया तिथि के हिसाब से इसी दिन जो है गुरु पूर्णिमा का व्रत किया जाएगा और विशेष सेवा आराधना का इस दिन चलन है। शास्त्रों में वर्णित है, इस दिन गंगा स्नान करना, गुरु जी का आशीर्वाद लेना और सभी देवी देवताओं का पूजन करते हुए अपने पितृ देवता का स्मरण करना विशेष माना जाता है। पूर्णिमा के व्रत अखंड सौभाग्य धन संपदा के लिए सबसे सर्वश्रेष्ठ व्रत कहे गए हैं। तो आप सभी भी अभी तक पूर्णिमा का व्रत शुरू नहीं कर सके हैं तो जरूर से करने का प्रयास करें। अपने आप में पूर्णिमा के व्रत सबसे महत्वपूर्ण माने जाते हैं। इस दिन जरूर से कुछ न कुछ एक समय का भोजन ही सही ब्राह्मण के घर पर भिजवाकर उनका आशीर्वाद लें। वह भी जो है ब्राह्मण के रूप में अर्थात देवता के रूप में, गुरुजन के रूप में माने जाते हैं। आपके कुल पुरोहित के यहाँ जाकर भी आप उनका आशीर्वाद ले सकते हैं। महादेव को अपना गुरु बनाया है तो उनकी भी विशेष सेवा आराधना करने का इस दिन प्रयास करें। तो इस तरह से यह जानकारी थी, उपयोगी रहा हो तो चैनल लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।